देश के परदूसित सहरों में नंबर वन रहने के बाद भी नगर परिसत प्रकिर्ती से खिलवार कर रही है यहाँ परदूसन कम करने का उपाय खोजने के बजाए जिले को और परदूसित करने में कोई कमी नहीं छोड़ी जा रही है हाल ये है कि सहर से सटे अमलोरी और छोटपूर गाओं के बीच गोपाल गंज को जाने वाली नेसनल हाईवे के किनारे नगर परिसद ने कूड़ा डंपिंग केंद्र बना दिया है जहाँ पर वर्सों से नगर परिशत छेतर से निकलने वाले कूड़े को डंपिंग किया जा रहा है डंपिंग कूड़ा कचड़ा फेकने के दौरान नेस्नल हाईवे के किनारे लगे 30-40 पुराने हरे भरे पेड जल गए है कूड़ा से निकलने वाले धुवा से सिवान सहर और ग्रामिर छेतरों की आबो हवाज जहरी ली हो गई है साथ ही इस धुवा से संक्रमित बिमारियों की बढ़ने की संभावनाएं बढ़ गई है नगर परिशत छेतर के सीमा से कुछी दूरी पर यह कूड़ा जलाय जा रहा है इसका प्रदूसन सहर के तरफ भी फैल रहा है पुराने वो नए हरे भरे पेड़ों को कूड़े के आग से जलने की सूचने के बाद वन विभाग की टीम एक्सन मोड में आ गई है वनो के छेतर प्रद्धिकारी ने मामले की जाच को लेकर टीम का गठन कर दिया है टीम से मामले की रिपोर्ट मांगी गई है और रिपोर्ट मिलने के बाद संबंधित लोगों पर एफ आई आर की जाएगी पर आर के बाद से इंडिता आर के जाएगी इंडिता बाद संबंधिता आर के देन शोग की जाएगी झाल का झाल